अगर आजकल आप hashtags I support farmers, I stand with farmers, no farmers no food देख रहे हैं और सोच रहे हैं कि ये क्या हैं, खास कर कि क्योंकि दुनिया भर के चैनल इनकी बात नहीं कर रहे, इस वीडियो को देखते रहिए ताकि मैं आपको समझा सकूं। अपनी गर्मियों की छुट्टियों में भारतीय सरकार ने तीन ऑर्डिनेंस चुप-चुपीते पास करके इनको 17 सितंबर 2020 में कानून बना दिया। तब से देश भर के किसानों ने इन कानूनों को रद्द करने के लिए आवाज़ उठाई है। जिस देश की 140 करोड़ की आबादी है और जहां लगभग 60% लोग किसानी का काम करते हैं, यह कानून 80 करोड़ से भी ज़्यादा लोगों को प्रभावित करता है। जब करोड़ों लोग अपनी आवाज़ उठाते हैं, आप सोचेंगे कि सरकार सुनेगी, पर सरकार ने अभी तक नहीं सुनी। किसानों ने सितंबर से नवंबर तक अपने गांवों और शहरों में रैलियां निकाली, पर जब सरकार या मीडिया ने बात नहीं सुनी, तब उन्होंने दिल्ली की तरफ चलना शुरू किया। रास्ते में पुलिस ने उन पर आंसू के गोले और पानी के तोपे छोड़ी, लाठीचार्ज करी और सड़कों को ही खोद दिया, पर किसान डटे रहे और आखिर में दिल्ली पहुंच ही गए। एक टाइम पे तो दिल्ली की पुलिस ने दिल्ली की सरकार से नौ स्टेडियम की मांग करी, जिसमें किसानों के लिए जेल बनाने थे उन्होंने। यह कैसा बर्ताव हुआ? पर क्या है ये कानून, अभी समझें। भारत की कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 48 में खेती राज्य नीति के अंदर आती है और ना कि केंद्र नीति के अंदर। हर राज्य में एपीएमसी मंडी होती है, यानी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केटिंग कमेटी, जहां किसानों को अपनी फसल पे कम से कम दाम या मिनिमम सपोर्ट प्राइस एमएसपी मिलता है। यह एपीएमसी उन्नीस सौ उनतालीस में सर छोटू राम ने लागू करवाई थी ताकि किसानों को उनके मेहनत का हक मिल सके। एपीएमसी में बेचने के लिए किसान या उनके अड़ती एक छोटी सी फीस भरते हैं। इन एपीएमसी के सबसे बड़ा लाभ यह है कि किसानों को एमएसपी मिलता है और सरकार उनकी फसल खरीदती ही खरीदती है। वैसे तो किसान अपनी फसल प्राइवेट मार्केट में भी बेच सकते हैं, पर वहां उनको सही कीमत की कोई गारंटी नहीं है।
तो क्या है ये नए कानून जो सरकार कहती है कि ये किसानों की आमदनी बढ़ा देंगे और विचोलों को बीच से निकाल देंगे? याद रखिए कि इन कानूनों के लिखने समय किसी भी किसानों के संगठन का सलाह मशवरा नहीं किया गया था। पहला बिल है the farmers produce trade and commerce promotion and facilitation bill. इस बिल में किसान और व्यापारी के बीच में कॉन्ट्रैक्ट बनाया जाता है कि जहां व्यापारी बीज, खाद और खेती के नियम किसान को देता है और साथ में फसल की क्वालिटी और समय तय करता है। इस बिल में व्यापारी को किसान की ज़मीन गिरवी लेने का हक भी दिया जाता है किसान को कर्ज देने के लिए। इस बिल में व्यापारी को विचोले लाने का भी हक दिया जाता है, जिसका सबसे पहले मतलब हुआ कि इस बिल से कोई विचोले निकाले जाने की बात ही नहीं है। फसल खरीदने पे व्यापारी दो तिहाई कीमत देते हैं और एक तिहाई कीमत देने के लिए तीस दिन और दिए जाते हैं। इस बीच में अगर कोई विवाद होए तो किसान कोर्ट या कचहरी जा नहीं सकते और उनको सब डिविजनल मैजिस्ट्रेट जाना पड़ता है। अब भारत में मैजिस्ट्रेट के ओहदे पर भयंकर भ्रष्टाचार मिलता है, तो किसान कहते हैं कि यहाँ विचोले निकाले नहीं बल्कि और बनाए जा रहे हैं। इन छोटे किसानों की कितनी हिम्मत बड़े कंपनियों के साथ लड़ने की, जो मैजिस्ट्रेट को पैसा दे के अपनी बात आसानी से मनवा सकते हैं। दूसरी बात यह है कि किसानों का मौसम, बारिश, बाढ़ या सूखे पे कोई कंट्रोल नहीं है, तो अगर सूखा आ जाए तो वो कैसे फसल को टाइम पर दे सकेंगे। किसान कहते हैं कि पूरे भारत में किसानी ही है जिसमें मेहनत किसान करते हैं और दाम कोई और लगाता है। अगर चाय वाला भी चाय बेचता है, वो पहले अपनी चाय का दाम सेट करता है। ये बात तो प्रधानमंत्री मोदी जी भी जानते होंगे, क्योंकि वो तो चाय वाले ही होते थे ना। अब तो वो किसानों से एमएसपी वापस लेकर और भी मेहनत का हक छीनना चाहते हैं। दूसरे बिल का नाम है the farmers empowerment and protection and agreement on price assurance and farm services. सबसे पहले मैं भाजपा सरकार को दाद देना चाहूंगा कि उनको बिल के नाम बड़े अच्छे रखने आते हैं, चाहे बिल के अंदर और कुछ भी होए। इस बिल में किसानों को फसल एपीएमसी के बाहर प्राइवेट मार्केट में बेचने की अनुमति दी जाती है, जो तो पहले से ही थी, पर प्राइवेट मार्केट में अब सेल्स टैक्स माफ किया जाता है, ना कि एपीएमसी में। प्राइवेट मार्केट में एमएसपी भी नहीं दी जाती।
ये दो असंतुलित सिस्टम बना के केंद्रीय सरकार किसानी को राज्य सरकार से खो के अपने कब्जे में लाना चाहती है। ओपन मार्केट में टैक्स ना लगा के प्राइवेट प्राइवेट मार्केट वाले किसानों को दो तीन साल लालच दे के एपीएमसी बंद कराएँगे और बंद कराने के बाद फिर जो चाहे फसल का भाव लगाएँगे। देखते हैं बिहार को, जहाँ 2006 में यही ओपन मार्केट सिस्टम को लागू करवाया गया था। तब से किसी भी बिहार के किसान की आमदनी नहीं बढ़ी है। जहाँ Punjab हरियाणा में एक क्विंटल धान के 1700 मिलते हैं, वहीं बिहार में सिर्फ 800 मिलते हैं। ना सिर्फ बिहार, तमिलनाडु में भी उससे ज्यादा नहीं मिलते। फिर आप कहाँ कृषि करेंगे, बिहार या Punjab? बिहार के किसानों के पास तो बहुत कम जमीन होती है, जिसको फिर बेच के उन्होंने Punjab के खेतों में काम करना शुरू किया, क्योंकि Punjab में अब भी एमएसपी है और लेबर के उनको ज़्यादा पैसे मिलते हैं और कृषि के बिहार में कम। यह नए कानून लागू करके रोजगार और भी घट जाएगा। सोचिए कि 10 किलो चावल के आप करीबन 1300 रुपये दुकान पे देते हैं। किसान को 6 महीने पीठ तोड़ मेहनत करके 100 किलो पे उससे भी कम पैसे मिलते हैं। वो भी सरकार अब किसानों से ले लेना चाहती है। तीसरे बिल का नाम है एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट। इस बिल में सरकार अनाज, दाल, आलू, प्याज, तेल और दूसरे अन्य पदार्थों को एसेंशियल या ज़रूरी कृषि वस्तुओं की लिस्ट से निकालना चाहती है। यानी अब व्यापारी इन चीज़ों की कोई भी कीमत रख सकते हैं। इन चीज़ों के दाम अब रातों रात 100% तक बढ़ सकने की अनुमति दी जा रही है। ये सिर्फ तभी कंट्रोल में सरकार लाएगी जब देश में कोई लड़ाई, भूखमरी या तबाही आ जाए। जब देश भर और दुनिया भर में कोरोना जैसी भयानक बीमारी आई है, जिससे करोड़ों लोगों की कमाई बंद हो गई है, सरकार अनाज जैसी बुनियादी चीज़ों का ढेर बनाने की अनुमति दे रही है अदानी और अंबानी जैसे अरबपति व्यापारियों को। रिलायंस की जियो सर्विस को तो हमने देख ही लिया है। अपने आधे से भी कम रेट करके उन्होंने मार्केट पे कब्जा कर लिया। फिर जब आइडिया और टाटा डोकोमो जैसे दूसरी कंपनियाँ बंद हो गई, रिलायंस ने अपने भाव बढ़ा दिए। अगर दूसरी कंपनियाँ ही रिलायंस के दबाव नहीं सह पाई तो साधारण किसान सोच भी कैसे लेगा।
सरकार कहती है कि वो किसान और उपभोक्ता को चॉइस देना चाहती है, तो रिलायंस छोड़ के दूसरी कंपनियों को भी व्यापार करने क्यों रोकती है? भारत का रिटेल उद्योग सैंतालीस लाख करोड़ का है और इस उद्योग का इस वक्त कौन सी कंपनी मालिक है? अंबानी की रिलायंस। सरकार के नए कानून भी अब रिलायंस जैसी कंपनियां तैयार कर रही है और सरकार अपने नागरिकों और किसानों की सुन नहीं रहे हैं। अगर ऐसे ही सरकार आगे बढ़ती रहेगी तो लोकतंत्र छोड़ के भारतीय नागरिक क्या तानाशाही को मान लेगा?